आप देख सकते कितना beautiful view लग रहा है, रोड कितनी अच्छी लग रही है, साइट्स में बरफ पड़ी हो और रास्ता चल रहा हुआ हमारा, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, guys, I am very happy, अभी जास शिरुवात है दोस्तो, अभी तो आगे हमने और enjoy करना है, तो देख सकते हो, अपर शेतान बच्चा सो गया हुए, चोरा का बच्चा, थक गया अजे, अपके साथ ट्रेवलिंग करकर के गुम के, बारिश भी बहुत हो रही थी आज, टाइम बच चुके हैं बारा, कल का मैंने ट्रिप सोच लिया है, excited बहुत है, कल के ट्रिप के लिए, एपके हुआ हूआ है, बहुत है। साथ बज चुके हैं थोड़ी नीद लेट खुली तो बस मेरे डी वने के लिए जा रहे है यह देख रहे यह उठ चुका है पंग कर रहा है मुझको सुबसुबा यह मंकी कहां चला गया चुप गया मंकी उठ जा मंकी और मैं शमान निकाल चुका हूं अब त्यारी करने शरुकरों बखेंगे और दूसरा चोटा सा मंकी सब्सक्राइब हुआ अभी देख सकते हैं तो बस नहालिया जी चुह धीदिया वागय मारे प्ला गया चलते हैं पैकिंगि योड़ रिदी हो चुके हैं तो रूड्य है समान पैक हो गया है बस अब चाए पिशिद यह तो यह बापा बापाली करो अब बापाल करो अब बापा बाइब करो अबसा निगलना की त्यारी है समान प्राक्त वियर रेड़ी तो बाइस सिर्फ ब्रेकवस्ट करना है और निकलना है गाड़ी पर बैठ चुका हूँ तो बस सीट बेल लगानी है इसके बाद ही साला काम के आगे आज हम ट्रिप पे जा रहे हैं यह साइवन डेज का ट्रिप है कितने सा दिन का तो बस अब आपके बड़ों का शिर्वाद चाहिए चोटों का प्यासे है कि हमाली जो यह जर्नी है से और हैपी-एपी हम निकलें और हैपी हपी ऑगडर पर आए तो हम निकल रहे है और यह टूर जो है पुल्छू एली का है सेवन डेज का और आपको मैंने सर्प्राइब बता दी है कि पुल्छ सेवन डेज टूर तो अभी मुझे पता नहीं है कि रास्ता खुला है आगे यह नहीं खुला है तो बस चलते हैं देखते हैं तो चलें फिर जाय मातादी हुआ हवा चेक होई हो रही है तो भी याँ चेक कर रहे हैं हवा कम थी एक टैर में बाकी साधे टैर होके हैं तो यह किती तक रहे हो हवा 35-40-40 क्योंकि पहाड़ी लाके जाना है बरफ होगी ठीक है भाई थैंक्यू जाय माता दी तो गाइस गर से निकल चुके हैं मौर्णी का समय है मोसम बहुत अच्छा है बादल हलके हलके से मिल्कुल है और आप देख सकते हैं नीला आसमान और समय स पेट हलके हलके से बादल तो बाकी सफर शुरू हो चुका है हमारा सो गाइस एक्साइटीड तो मैं बहुत हूँ क्योंकि ट्रावल शुरू कर चुका हूँ मैं लंबा सफर है पहाड़ी लाका है बरफ भी मिलेगी हमें रास्ते में अब देखते हैं कितनी मिलेगी क्योंकि तो दिन होगे हैं बड़े हुए यह आप भी आके देखने हैं देखेंगे कि आप पहाड़ी जो हैं बहुत से टक्यू ही है तो आप यू समय लिए कि हमने इनी पहाड़ीयों में जाना है थोड़ा सा में कैमरा जूम करूँगा अगर वैसे मेरा मोबाइल में इतना नहीं है जूम फिर भी मैं देखना चाहूंगा यह देखेंगे सारी पहाड़ी है इन्हीं जगाओं पर हमने जाना है कि हम चिनाब प्रीज क्रास कर रहे हैं अक्रूर का चिनाब रिच जमूर से नेरगोड़ा में 35 किलोमेटर आ चुके हैं आप देख सकते हैं चिनाब यह आप चाहिए जाना से जो हमारी अब जरनी है 210 किलोमेटर की है तो बस 210 किलोमेटर फुली हेरिया तो लोगी पाड़ी है शुरू हो गई है इस शुरू हो चुकी है तो हम जा रहे हैं आगे तो एक्साइटमेंट बहुत जादा बड़ी पड़ी है देखते हैं कितना टाइम आगे बहुत तेज दूप है आज और मोसम ही बहुत अच्छा लग रहा है आप देख सकते हैं नीला नीला अंबर है यह हलके हलके से बादल वाइट कलर के बहुत ब्यूटिफुल बना देते हैं वैदर को एड्मासफियर को कभी ठड़ाई आएगी कभी ठड़ाई आएगी पहारों में ट्रैवलिंग ऐसे ही होती है एक पहारी से दूस्री पहारी पहारी करना उतरना पहारों में गाड़ी ठाने का मज़ा ही अलागा कुछ यह मिलता है यह अच्छा आप देखर के बिया कचलू बनाते हैं हम कचलू खाएंगे बिया के पास लोजी गाड़ी रोग है कचलू खाने के लिए कचालू खाने का बड़ा शुमेगली मुझे और अभी हम पर जाएंगे बड़े .... यह बना रहे हैं कि चालू हमारे दिया नाम आपका लिए चोटू ना बढ़ी हैं हमारे सार्ट यह देखो जी कचालू बनाएंगी चेक करवाएंगे पहले से बनाके रखें उन्होंने जोटो भीया करके चालू देखो जी आओ चालू खा रहे हैं जी बहुत टिस्टी है मुझा यह से तो भीया बड़ अच्छे मनाएं जाएं जाएं आपने बिया एक चिस जिरूर याद रखिएगा सीड बैल सीड बैल के बगार गाड़ी नहीं जी मुझा करिए टो कि चोरा पोचे मीं यह इस प्रrahिल है यहां हम तुमों से आते तो पहले आता कि आखनूर दोडोरी जोकी चोरा चेक पोश्त आहें आज गती है लोग्य मार्केट शुरूлект चोकी मार्केट को क्रॉस कर रहे हैं तो है ये देख सकते है जी आ पहाडयां चोटियां खूबसूरत छोटी कुछुछ वादियां कि आपको सब्सक्राइब का पहुंचने वाले हैं आप अगला पॉयंट सो है हमारा काली दार मंदिर हम यहां पर रुकिंगे और मॉठ्ण टेकिंगे परशाद लेंगे सफ़क्यों और यह काली दार मंदिर हम यहां गाडी रोकिंगे साइड पर यह आप देख सकते हैं कालीदार मंदिर 1970 से यह मंदिर है मंदिर कालीदार हल्वा मिला है जी परशाद में बामला हो चुके लों जी पामले पहोंचे है है पामले के मशुर पनीरा इसलती है यह जनाव बड़े दाङो है मेरे दोट साथ भी इससे लिते है तो पामले मशुर पनीरす प्राहएं तो दो डम अंहीं नहीं है तो तकाल पी बामले ठातरों है पर आपना कि तरफ चकह ओने वाला है हम पिल करने वाले कुछ कर बड़ती है जो जी मुशहरा आ गया है अपना या ऐ ही पुल क्र नश्रा लाता यहां से सीधा राइट टर्ण लेना है और हमने पुंच वैली की और जाना है यहां से जो नशेरा सिटी है वो फोर किलोमेटर से और यह रास्ता आप जा रहा है हमारा पुंच की और यह आर्मी जोल आ जालै तो मैं वीडियो को पॉस्ट कर रहें यह आप देख सकते हैं आर्मी की गाड़ियां जाती हुई दौर शुंदर सुंदर रास्ते साफसूत रास्ते रास्ते बट् manosी रास्ते नहीं है तेडे मेटे दास्ते हस्ते रे हस्ते कट जाए रस्ते जिंदगी यूँ ही चलती रहे जोरी यहां से 30 km रहे चुका है तो 30 km क्रॉस करती है हम जोरी भी क्रॉस कर लेंगे यह आगया पनारिया नारिया हमने क्रॉस कर रहे है गाड़ी हो रहे है वैगनर ओवर्टेक बड़ अभी तक नहीं हो पाई बोड़ी सी कमी पेशी और यह आगे से आ रहे है रेट कलब की गाड़ी देदी है इसमें में को पस निपर और यह आ गई है बस और हमने कर दिया है ओवर्टेक बड़ी पूरी बरफ से टक्यूई यह पूरी पैल्ट जो है पीर पंचाल बेल्ट है इसी दर आस्ता जो है पूर्च वैली की और जा रहा है और राइट में जो पड़ता है इरिया वह सारा रज़ोरी सिटी है यह आप देख सकते हैं रज़ोरी राइट जरफ है पूर्च जो है 92 किलोमेटर है यहां से अब हम जा रहें पंच की तरफ अब हम पीजी पहुचने वाले हैं तो यहां से आपको हल्क हल्की सुनो दिखाने शिरू हो जाएगी यह आप देख सकते हैं फ्रेंड्स सामने पाहरों पे बड़क पड़ी यहां पे सुनो फाल हो रखा है पहाडों में हल्की हल्की सी चद्दर दिखाए देगी आपको सफेद यह स्नो फॉल है हम उमसे दिख चाते हैं पहाडों के अब देख सकते हैं बहुत अच्छा दू लग रहा है मुझे यह बरफ का नजारा रस्ते पे आप देखिए पहाडों किया गया हुआ साइडों के बरफ कर दिये मशीन से जिसे की गाड़ी स्लिप ना करे और यह आप आप बीजी पॉइंट आने वाला है तो मैं बीजी से हमारे दो रास्ते डाइवर्ड होते है एक पूंच वैली के लिए जाता है और दूसरा जो है मैंडर के लिए जाता है बना कि डिस्ट्रिक पॉंच ही आ जाता है तो अब भी हम बीजी पहुचने वाले हैं यहीं बीजी पहुचते हैं तो देखते हैं वैलकम तो बिंबर गली आ गया जी पूंच यहां से 54 किलोमेटर हैं सुरुन कोट 25 जड़ा माली गली अठारा और को मैं कीजी टॉप की बात करो इस 45 किलोमेटर है तो हम बीजी चेक पॉइंट में पहुच चुके हैं बीजी आ चुका है जी तो पीजी में बिंबर गली यहां प्यापको कापी स्नोर नजर आएगी यह एक आर्मी विंग है पूरा तो अब हम जा रहे हैं पुंच और हम टर्न हो चुके हैं पुंच के लिए आपको पहाड नजर आ जाएंगे बरफ से डके हुए कि यहां पे कितनी बरफ पड़ती है और हम बरफ के कितनी नजदीक पहुँच चुके हैं जो मैंने सुबह आपके डिस्कस किया था कि हमने उन पहाड़ों पे जाना है तो आप देख सकते हैं इस साला रास्ता जोगा क्लीन किया है दो दिन के लिए यह रास्ता पांद हो चुका था और यह रास्ता आज ही खुला है तो हम बहुत लग्की है कि हमें रास्ता खुला और मिला नहीं तो आज भी हमारी नाइट ट्रैविल भी लग जाती यह तो भी राब हमें बाया मेंडर से जाना पड़ता अब देख सकते हैं कितने अच्छी आ रही है कितना भूड भूड लग रहा है रोड कितने अच्छी लग रही है साइट्स में बरफ पड़ी हो और रास्ता चल रहा हुआ हमारा बहुत अच्छा लग रहा है मुझे काईस अब ही ज़स्ट शुरुवात है दोस्तों अभी तो आगे हमने और इंज्वाइ करना है मैं बहुत एक्साइटिट हो चुका हूँ कि कल का क्या रहेगा प्लान वह हम देखते हैं बाद में अभी तो हम चल रहे हैं अब देख सकते हैं कोड़ा सा बाहर का नजाल लेते हुए स्वेट पड़ी हैति संयों पड़ी है यह आप देख सकते हैं यह यह रोट देख सकते हैं यह आप कर चीर के पैठ्स देखर सकते हैं तो ना घुए हैं के धाला है Ultra अज़्यों लुकित करीश करऊंगा हूँ अपने साथ गाड़ी में ले जाएंगे और ले जाने के बाद आप अब भी हम क्या करने लगे हैं आम इसको करने लगे लाक्ट तो इसी बहांदे से हम करते हैं इन्जॉय बने रही है मिरे साथ की मत चाहिए गा कर दो लो जी चुरू हो गया है अपना बोन फायर के लिए यह अपना ही मज़ा है हाथ सुन हो चुके हैं बर्फिली हवाओं में चराथ भोला जाता है इसको हम जलाएंगे रात को यह बिया मिले हैं यह एड्वोकेट हैं पुंच में राते हैं और पुंच में इनकी जॉब है यहां पर इस जगा के नाम पर बिंबर गली और यहां पर बर्फ इतनी पड़ी है सुनो का मज़ा लेते हुए बहुत जादा बर्फ है और यह काफी अर्से के बाद जो है हमें इतना इतनी बर्फ बारी देखने का जो है एक अफसर मिला है लगवग आठ से नौ साल बाद यह हैं बर्फ बारी जो है हमारे इस चीज़ का पूरा मनुरंजन जो है इसका करना जारा अब यह देख सकते हैं किसी ने इगलू बनाया हुआ है आइस का यह मुझे बड़ा चलागा तो मिलने इसको नज़र पड़ी तो मैं बैक करते हुए वापिस गाड़ी लाया हूँ किसी ने बहुत अच्छा इगलू बनाया हुआ है कि यह इगलू के साथ मेरी वीडियो बनती हुए है कि रफी अच्छा है कि यह आप देख सकते हैं सुरुन कोट का नाइस व्यूजन समाता हुआ सुरुन फोट पाइनली गाइस पहुंच चुके हैं पहुंच वैली में मैं ब्रिज क्रॉस कर रहा हूं है तो अंदेदा है बाहर तो तो दिखाता हूं में आपको वाइस पुंच पहुंच चुके हैं पुंच वैली देख सकते हैं आप यह पुंच है सिटी है साथी हुआ है दो कि अधर कि अधर को ने कि अधर करने सुबाद के 5 बच कि दीज मिनिट हो चुके हैं पहली सुबार मारी पुंच वैली में है तर्दी बहुत जी आप देख सके कर में मफलर भी और होगे तो में टोपीडा की भी शोया था है आपको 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 बात नीए कर पाया था आप से क्योंकि बैटरी में डून हो चुकी थी तो अभी फोन चार्जिंग पर लगा चुका है मैंने तो आगे का प्लान क्या से रहता है कहां का रहता है देखते हैं अभी चार्ग करते हैं इस पर हम तो मिलते हैं जै